चीन की उन्नती धीली पड़ रही है वे फिर से उसी 1980 के पूर्व दोर की और बढ़ रहा है जहांसे उसने विकास की लैब पकड़ी थी अमरीका की बड़ी कमपनिया तो चीन से अपना बोरी अबिस्तर समेठी रही थी अब जर्मन की एक चोथाई कमपनियों ने भी चीन को गुड़ बाई कह दिया है यानि यह ठीक बिर्टेन की लेबर पार्टी की तरह हो रहा है जिसने भारत के आंत्रिक मामलों में जरूत से ज़्यादा हस्तक सेब करके दुनिया में लोग प्रिया होने का पैंतरा चला था मतलब जिन दिनों कस्मीर पर दुनिया एक सूर में बोल रही थी तब लेबर पार्टी भी चीन और पाकिस्तान के सूर से सूर मिला रही थी इसका परिणाम यह हुआ कि बिर्टेन में परवासी भारतियों ने अपना समर्थन लेबर पार्टी को नहीं देकर बोरिस जॉनसन के पाले में कर दिया जिसके बाद लेबर पार्टी के सत्ता तक पहुंचने के सपने चूर चूर हो गए लेबर पार्टी से जैसे भारतों का मौबंग हुआ वैसे ही चीन से दुनिया भर की कमपनिया उसके मौपास से निकल कर दूसरे देशों की और कूच कर रही है खास बात यह है कि इन देशों के पसिंदिदा मुल्क के वरियता करम में भारत पर्थमस्थान पर है उसके बाद वियतनाम इंडोनेशिया और थाइलेंड है इसकी वजए भारत में सस्ता मारव संचादन और भारत दुआरा कमपनियों पर कम गिये टेक्स का परिनाम माना जा रहा है चीन से जर्मन कमपनियों के प्लैन का करण बढ़ता परिचालन खर्च और वर्तमान हालतों में वहाँ वापारिक प्रिस्थितिया अनुकूल होना नहीं है अमरीका से ट्रेडवार के चलते भी उत्पादन बेहद महेंगा हो चुका है इसी के चलते करीब 142 जर्मन कमपनिया चीन छोड़ने की तैयारी कर चुकी है जर्मन चैंबर ओप कोमर्स के वार्चिक सर्वे में कहागा है कि चीन में उत्पादन कर रही जर्मन मूल की 23% कमपनियों ने या तो उत्पादन बंद करने का नीरी ने लिया है या इस पर गब भीरता से विचार कर रही है गोर तलब है कि चीन में इस वक्त जर्मन की 526 कमपनियां काम कर रही है जिन में से ज्यादा ने चीन को छोड़ने का मन बना लिया है पिछले दिनों जर्मनी चाचलर एंजिला मरकेल और प्यम नरेंदर मोदी के बीच भी भारत में जर्मनी के निवेश को ले कर बात हुई थी या उसका असर अब धीरे धीरे दिखने लगा है भारत में कम लागत के चलते भी जर्मन कमपनियां यहाँ ज़्यादा दिल्चसपी ले रही है जबकि चीन अपनी एकोनिमी को संतुलुत करने के परियास में है इसकी वज़े से वे एक्सपोर्ट और निवेश से उपभोगता खर्च आधारी थी इकोनोमी के ओर बढ़ रहा है जिससे चीन में मानवसंसादान काफी महंगा हो गया है हालत यह है कि कमपनियों की लागत की तुल्ला में मुनाफे में निरंतर कमी हो रही है वे अपने लक्षे हासिल नहीं कर पा रही है जिससे उन्हें अब घाटे में जाने का डर सताने लगा है ट्रेडवार के कारण चीन से एक्सपोर्ट करना पचास थिस्दी महंगा हो गया है पर मामला यहां तक नहीं है जर्मन की एक चोथाई कमपनियों के अलावा बाकी कमपनियों ने सर्वे में इस्पष्ट किया है कि वे भी अपना कारोबार दूसरे देशों में ट्रांसफर करने पर विचार कर रही है ज्यान देने वाली बात यह है कि अमरीका की 35 सदी कमपनिया पहले ही चीन की धर्ती को छोड़ चुकी है इन में से कई कमपनिया भारत और व्यतनाम जैसे देशों में अपने ने पलांट इस्थापित कर रही है खुद चीन की कमपनिया भी चीन की इस नीती से प्रेशान है चीन की कमपनिया भी भारत में मेकिन इंडिया के टैथ यहां अपने उपकरम इस्थापित कर रही है खास बात यह है कि चीन में काम करने वाली कमपनियों में सबसे बड़ा समू जर्मन कमपनियों का माना जाता है इनके द्वारा चीन को छोड़ना इस सम्मेवादी मुल्क के लिए बड़ी चोट माना जाएगा जबकि इन कमपनियों का भारत में प्रवेश देश के विकास में बड़ी भूमिका निभाएगा बड़ी बात यह है कि भारत सरकार का पूरा जोर चीन से प्लान कर रही कमपनियों को आकर सिट करने में है सरकार कोशिश कर रही है कि अधिक स्याधी कमपनिया भारत में अपने प्रोजेक्ट सुरू करे इसके लिए सरकार द्वारा सिंगल विंडो जैसी नीती बना कर इन्हें आसानी से भारत में उधोग लगाने है तू प्रेरित किया जा रहा है अब भारत में वरस 2014 वाले सक्तनियम खतम हो चुके हैं और इस देश में व्यापार करना पहले से कहीं ज़्यादा सरल हुआ है संभवत मोधी सरकार का 5 सालों में 5 क्लियन की इकोनोमी बनाने का सपना भी यही से सुरू होता है इसलिए जर्मन चांचलर एंजिला मरकेल और प्यम नरे नर्वोदी की विगत दिनों हुई मुलाकात के मायने आज समझ में आ रहे है आसा है दोस्तों वीडियो पसंदा आग आप से सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जए जवान जए किसान जए हिंड वद्ने मातरओं